अब हमेरे चैनल में पहले आई है तो पहले सब्सक्रिब कीजिए फिर बेल आइक और को दवाए और अच्छी लगी तो लाइक, शेयर, कमंड कीजिए थैंक यू आपको हमारा चैनल डेफलोगुरु में सागत है आज हम बात करेंगे भागवलपूर में बनेगे नए हाइटेक रेल याड का निर्मान तो चलिए शुरू करते हैं भागवलपूर में एलेजबी कोच यानि लिंग हुपमेन बूस बाले रेक का मेंटेन्स के लिए बनने बाले हाइटेक रेल याड के निर्मान होगा दरासल टिकानी में गूर्ज याड चले जाने के बाद यह दो नई पीट लाइन का निर्मान होना है इसके लिए बाजेट में 45 कोड़ोर रासी भी आबंटित की जा चुकी है पूर्वो रेलोय की CME ने निर्खन के दोरान मार्च तक निर्मान कार्ज पूरा होने के बाद कही थी निर्मान होने पर बारेगी टेन की संख्या इस हाइटेक याड में इसमें नई तेकने की मेशिने लगाए जाएगी याड पूर्व भारत का पहला अत्यधनिक सुभिदाव बाला याड होगा याड का निर्मान पटना की WPO कुमपानी कर रही है WPO रेलोय से जुड़ी कोंट्रक्शन पर कार्ज करती है राजंद्र नगर टार्मिनेल में बनी कोचिंग कमप्लेक्स को भी इसी और्गनाशन ने निर्मान किया है बहतर और उमदा तकनिक से काम के लिए जाने के कारण ही भागलपूर में भी कोचिंग कमप्लेक्स में एल एजबी रक्रवाव के लिए हाइटेक याड पिट लाइन निर्मान का कार्ज इसी और्गनाशन को दिया गया है लाइन का निर्मान हो जाते ही तो भागलपूर से नई ट्रेन चलने की संभवना बढ़ जाएगी पर कम में हो रही बिलंब से इस पर संग्सवय बढ़ गया है WPO के डिप्टी ASEE सीवकुमार पोसाद ने कहा कि निर्मान कार्ज में लगी ठिकादर के साथ संभवार को पुर्वोरेले मुख्खलाई में बोठक की जाएगी इसमें निर्मान में आ रहे ही परिशानियों और बिलंबो पर मन्थन किया जाएगा जल्द ही काम सुरू हो जाएगा एए नियू सुनकर आपको अच्छी लगी तो जरू लाइक, सियर, कमन कीजेगा और जरू सबस्क्रिप करेगा थैंक यू